असलालेकुम दोस्तों कैसे हो आप सब आज मैं एडवांस कोर्स के हवाले से फर्स वीडियो पोस्ट करूंगी जिसमें मैं आपको फोर पैटल फ्लावर डबल लेयर वाला बताऊंगी कि वो किस तरीके से बनता है उसके लिए हम लेंगे एंकर का कि नीटिंग कॉटन यान जो ब्रेंट उसका टुलिप है अब उसके लिए हम लेंगे सबसे पहले 10 चेंग दस चेंग लेने के बाद 10 चेंग लेने के बाद इसकी लास्ट चेंग के अंदर स्रिप्स्टिट से अटेश करकर एक रिंग बनाएंगे फिर हम लेंगे 3 चेंग लेंगे बाकी तो हर बार हम 2 चेंग लेंगे 1st time 3 chains इसलिए लेते हैं कि जब हम स्रिप्स्टिट से रिंग बनाता है ना अटेश करते हैं स्रिप्स्टिट से तो वो थोड़ा टाइट हो जाती है जो हमारी 1st chain होती है तो इसलिए हम 1st time 3 chains लेते हैं अब इसमें हम लेंगे रिंग के अंदर हम लेंगे 3 dc's 1, sorry 4 dc's 2, 3, 4 4 dc's लेने के बाद 2 chains लेकर इस रिंग के अंदर हम ऐसी से अटाच करेंगे फिर लेंगे 2 chains, फिर लेंगे 4 dc's, 1, 2, 3, 4 4 dc's लेंगे बाद 2 chains लेकर इसमें हम ऐसी से अटाच करेंगे फिर 2 chains लेंगे फिर उसी में हम 1 dc, 2 dc, 3 dc, 4 dc फिर 2 chains लेकर इसी से अटाच करेंगे फिर 2 chains, फिर 4 dc's इस तरीके से हम 4 पैटल्स लेंगे अब इसको 2 chains से देखें अब 2 chains लेकर हम यहां इस सरीके से ऐसे end नहीं करेंगे जो हमने slip stitch से अटाच किया था उसके back loop में slip stitch से वहां पर ऐसे अटाच करेंगे और उसके बाद हम लेंगे 6 chains 2, 3, 4, 5 और 6 अब यह देखें 6 chains लेकर second layer के लिए हम loop किस सरीके से बनाएंगे यह देखेंगे यह हमारी 6 chains थी तो flower के पीछे यह जो हम SC से अटाच किया था उसके पीछे के दो threads आपको दिखेंगे यह देखें यह देखें वापस दिखाती हूँ यह देखें यह जो curve जो आ रहा है ना दो तरफ से यह curve उसके दो threads आसे दिखके आएंगे अलग से वह इसके अंदर हमको SC से अटैश करना है फिर से लेना है हमको 6 chains फिर वापस देखें यह curve एक यहां जा रहा है यह curve यह जा रहा तो इसका thread यह रहा और उसका thread यह रहा यह दोनों thread के अंदर इस तरीके से डालना है फिर वापिस 3,4,5,6 देखिए फिर यहां पर वापिस ऐसे से अटच फिर वापिस 2,3,4,5,6 अब देखिए 6 चेंज लेने के बाद जो हमारा फोर्ट वाला फोर्ट वाला लुप बनेगा तो वो डारेक्ट फॉर्स्ट वाले लुप के अंदर डाल कर हमको ऐसी लेना है यह देखिए इस तरीके से यह देखिए मैंने फॉर्ट वाला लुप जो था डायरेक्ट लेकर फॉर्स्ट वाले लुप में ऐसी डाल दिया है अब उसके बाद हम लेंगे फॉर चेंज त्री एन फॉर फॉर चेंज लेने के बाद यह फॉर्स टाइम ही फॉर लेंगे फिर एक चेयल लेना है फिर धी क्रोश्यट लेकर उसी में डालना है देखिये ग्रोश्य के लें तो विति लेना और उसी के अंधर एक बार निकाला बड़ाप लिया दूसरी बार निकाला थोड़ा पोलाउन किया बड़ाप लिया थर्ड टाइम उस तरीके से इसमें हम six times three four five एक चेन लेना हैं बीश में हाट रिपर क्लोशिट के बाद एक चेन का gap आना चाहिए तो इस तरीके से तीन चार पांच फिर एक चेन और यह six वाला और फिर three chains देखिए यह जो मेरा first वाला था तो यहां मैंने four chains लिया था लेकिन अब हम three three chains ही लेंगे और उसी में हम ऐसी से attach करेंगे इस तरीके से हम four petals complete करेंगे देखिए यह four petals यहां पर मैंने complete कर लिया है अभी fourth petal के लिए जब मैंने three chains लिया तो end उसको उसी तरीके से जो हमने यहां पर जो ऐसी लिया था ना fourth वाले जब लूप बनाया था तो हमने first वाले में ऐसी डालके वह लूप को complete किया था वह ऐसी के back loop में इस तरीके से slip stitch से attach करके यह देखिए यह हमारा flower complete हो गया है यह देखिए यह flower complete होने के बाद इसको इस तरह से पीशे ऐसे लॉप कर लूप एक्स्ट्रा थ्रेट को कट करके fabric glue से इसको इस तरह से थोड़ असा glue लगा कर इसको ऐसे stick कर दो थोड़ा यह हमारा पका काम हो जाता है यह देखिए यह हमारा four pattern double layer flower है इसको attach करके हम table runner है यह कोई shawl है वो सब भी हम इसको बना सकते हैं इसी तरीके से जिस तरीके से मैं यह बना रही हूँ इन्शाला मैं आपको next वीडियो में इसको किस तरीके से attach करते हैं वो भी बताऊंगी यह अब इस तरीके से यह white से attach करके जो में जी length चाहिए वो length में complete करूंगी इस flower के pattern में अगर कोई doubt हो आपको तो आप मुझे comment box में जरूर लिखना और मेरे यह चैनल को आप अपने friends के साथ families के साथ जरूर शेयर करना सबस्क्राइब करना like करना और अपना खास ख्याल रखना दुआओं में याद रखना लहाफिज